इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे कि नई ट्रेन के डिटेल्स के बारे में जो कि बिहार के लिए चलने जा रही है। यह ट्रेन महाराष्ट्र से चलेगी और कब तक चलेगी इसका पूरा जानकारी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह लेटेस्ट वीडियो अपडेट। दरअसल रेलवे की तरफ से जारी नोटिफिकेशन के अनुसार दिवाली और छठ पूजा को लेकर महाराष्ट्र के लोकमान्य तिलक से बिहार के दानापुर रेलवे स्टेशन तक चलने वाली इस नई ट्रेन का एक्सटेंशन कर दिया गया है। यह ट्रेन अब 3 दिसंबर तक चलाई जाएगी। ट्रेन नंबर 01409 के साथ यह ट्रेन लोकमान्य तिलक से दानापुर के बीच और दानापुर से लोकमान्य तिलक के बीच 01410 के साथ चलती है। चूँकि यह एक सुपरफास्ट पूजा स्पेशल ट्रेन है तो ऐसे में इस ट्रेन का क्या रहेगा टाइम टेबल और शेड्यूल, आइए बात करते हैं इसी वीडियो में। रेलवे की तरफ से बताया गया कि ट्रेन नंबर 01409 के साथ यह ट्रेन लोकमान्य तिलक से बारह बजकर पंद्रह मिनट पर दोपहर में प्रस्थान करके कल्याण, इगतपुरी, नासिक रोड के रास्ते भुसावल पहुंचेगी। सात बजकर दस मिनट पर यह ट्रेन यहां पर शाम में भुसावल रेलवे स्टेशन को आने के बाद पाँच मिनट के स्टॉपेज के बाद यहां से प्रस्थान करेगी और यहां से खुलने के बाद यह ट्रेन खंडवा जंक्शन, इटारसी, पिपरिया के रास्ते जबलपुर, कटनी, मैहर, सतना जंक्शन होते हुए यह ट्रेन प्रयागराज चौकी पहुंचेगी और यहां से प्रस्थान करने के बाद यह ट्रेन दूसरे दिन पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन दोपहर दो बजे पहुंचेगी और यहां से प्रस्थान करने के बाद यह ट्रेन बक्सर आरा होते हुए दानापुर यह ट्रेन पाँच बजे शाम में पहुंचेगी। ऐसे में दोनों ही दिशाओं में से ट्रेन का संचालन रेलवे करवा रही है और इसके साथ ही इस ट्रेन का सुविधा अब तीन दिसंबर तक पैसेंजरों को मिलेगा। आने वाले नई ट्रेनों के लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं।